अगली खबर है आर्थिक राधानी मुंबई से 68 ठाने जिले के अंतरगत आने वाले उल्हास नगर इलाके की जहां सिंधी समुदाय के इस्त देव साई जूले लाल के सत्संग को लेकर अमरित विला ट्रस्ट के प्रमुख ने विवादित की पणी करदी जिस से विवाद खड करने की मांग करते हुए सिंधी समुदाय के लोगों ने डीसीपी को एक लिखित ग्यापन भी सौपा है आपको बता दे की हाल ही में सोशल मीडिया पर एक वीडियो वाइरल हो रहा था जिसमें अमरित वेला ट्रस्ट के अध्यक्ष गुर्दीप सिंग उर्फ रिकु भाई के नत्रतों में पारी मंडल 4 के पुलिस उपायुक्त प्रशांत मोहिते से मुलाकाद कर इस मामले में कारवाई करने के लिए लिखिश शिकायत दी जो सत्संग में अरिंको भाई साहब ने सिंधी समाज के ये इश्ट देओ जुलाल साही के लिए जो उसका ज्यादा विरोध है कड़ा विरोध है पूरे देश भर से सिंधी समाज के लोग फोन भी कर रहे हैं और आज एक कोलहापुर में शायद गांधी नगर में उनका पुतला जलाया गया है उल्लास नगर में भी सिंधी समाज में बहुत ही रोश है आज सभी संस्तायों में मिलकर डिसीपी साब को निवेदन किया उनको किस धारा के तहट उनके उपर एफाय दर्द करनी चाहिए वो दीपक वाटवाणी जी ने अड़ोकेट दीपक वाटवाणी जी ने उनको साब को निवेदन किया उनको बताया है और डिसीपी साब ने हमें आश्वाशन किया है कि मैं पूरा मामले की शान बन कर शान बीन कर जो विशे होगा और जरूरी कारवाई जरूर करेंगे आपके मीडिया के माध्यम से मैं सबको यह जानकारी देना चाहता हूं कि यह निवेदन के तरीके में जो टिपणी की है वो हमको बिलकुल हम उसका बैशकार करते हैं और इस के चलते उनके उपर कलम डाराएं आई पीसी 153A 295 लागू होनी चाहिए और उनके उपर कंप्लेंड रिजिस्टर होनी चाहिए अन्यत्हा सिंदी समाज के लिए उन्होंने बोला है पू 19 अफ डिसंबर के दिन अम्रित वेला ट्रस्ट नामक एक यूट्यूब चैनल पर उनका लाइव सत्संग